नमस्कार दोस्तों कम्पीटर विद्या में आपका स्वागत है आज के या वीडियो आटाचकी वीडियो सिरीज का चाउथा पाठ है जिसमें हम धनिय की पिसाई के बारे में बताएंगे आप धनिय का पाउडर बना कर छोटे लेवल पर या कम्पनी को रेजिस्टर करके बड़े लेवल पर इसे सुरू कर सकते हैं हम आपको 3 HP के मसीन पर धनिय की पिसाई के बारे में बता रहे हैं आप इसे अगर बड़े लेवल पर करना चाहा रहे हैं तो आप 5 HP या 10 HP के मसीन को लगा कर इस बिजनस को सुरू कर सकते हैं बहुत सारे वीवर ने हम से पूछा है इस मसीन की क्या प्राइज है दोस्तो इस मसीन की प्राइज 24,500 रुपए है आप चाहे तो 5 HP या 10 HP के मसीन को खरिश सकते हैं और उससे बड़े लेवल पर इस बिजनस को चालू कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए देखते हैं इस आटचक की मसीन के साथ नौ प्राकार की जालिया आती है जिन में से चाह नंबर की जाली का प्रियोग हम दनिया की पिसाई के लिए करते हैं इस चाह नंबर की जाली को मसीन में अच्छी तरीके से सेट कर लिजिए अब पिसाई के लिए आये हुए धनिया को आटचक की मसीन के अनास तैंस पर दाल दिए आटचक कर लिजिए कि धनिया अच्छी तरीके से सूखा हो और धनिया में कोई भी पत्थर, लोहा या कंकर सामिन ना हो इसके बाद आटचक की के मेन पावर सर्कित को आउन करके हम यह चेक करते हैं कि आटचक की में आने वाला वोल्टेज 200 से अधिक है ज़िया वोल्टेज 200 से अधिक है तो हम ग्रेन बटन को दबाकर मसीन को आउन करते हैं तो अब धनिया के बीरने की मातरा को इस बटन के द्वारा हम से क्वाइब अब मसीन को वाच करके रहें कि नन्य प्रापड़ भी इस तर है अब धनिया की घेवने की मात्रा को इस बटन की द्वारा आप सेथ करके रहें धनिया की एक बार की पिसाई कंपलीट हो चुकी है चुकि धनिया ओयली होता है अता इसे दो बार पिसाई करने की जुरत पड़ती है अब तिसी में धनिया को फिर से अनाज टैंक पर डालते हैं धनिया के दूसर पिसाई के समय धनिया को हातों की सहारा से मसीन में गिराया जाता है जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं उसी तरह हातों के द्वारा धनिया को बीजे धीरे मसीन में गिराया जाता है जैसा जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो आप देख सकते हैं धन्य की दो बार पिसाई करने से इसकी पिसाई अच्छी तरीके से हो चुकी है यह पूरी तरह पाउडर बन चुका है अब आप चाहे तो इसे सब्जी में प्रयोग कर सकते हैं या आप चाहे तो इसे पैकेज के रूप में बना कर मार्केट में भी सेल कर स झाल झाल